हेलो गाइस, आज के इस लेक्चर में हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे Soundness test of cement. तो Cement का कितना टेस्ट होता है इसके रिगार्डिंग हमने लास्ट लेक्चर में बतला दिया था। तो एक बार फिर से आपको बता दें कि Cement का मेनली पाँच टेस्ट होता है। एक होता है फाइननेस टेस्ट, दूसरा होता है कंसिस्टेंसी टेस्ट, तीसरा होता है Soundness टेस्ट, चौथा होता है tensile strength test and last one compressive strength test. तो हमने लास्ट दो तीन लेक्चर में कई टेस्ट के बारे में डिस्कस कर दिया है। तो अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक आइकॉन पे दिया गया है या फिर प्लेलिस्ट में आप जा कर के देख सकते हैं। Building materials का एंड civil engineering का मैक्सिमम सब्जेक्ट का क्वेश्चंस एंड syllabus आपका कवर हो जाएगा। और मेनली आपको Jssc je and bpsc ae का अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपका syllabus आसानी से कवर हो जाएगा। या फिर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपका syllabus आसानी से कवर हो जाएगा। और civil engineering में अगर आप syllabus कवर करना चाहते हैं तो सारा सब्जेक्ट प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप आसानी से देख सकते हो। तो आज उसी में से एक टेस्ट है Cement का टेस्ट में soundness test by Lechatelier apparatus. तो Soundness टेस्ट कैसे करते हैं हम लोग, आपको बता दें कि soundness test Lechatelier apparatus के हेल्प से करते हैं, with the help of Lechatelier apparatus. तो कैसे करते हैं और क्यों करते हैं? Soundness टेस्ट करने का मेन मोटो क्या है कि साउंडनेस कब होता है Cement, जब उसमें हम लोग लाइम मिक्स करते हैं। तो लाइम का परसेंटेज कितना होता है, 63%। आपको लास्ट लेक्चर में हमने बतलाया था कि Cement में क्या-क्या कंस्टिट्यूएंट होता है। लाइम होता है, सिलिका होता है, एल्यूमिना होता है, आयरन ऑक्साइड होता है एंड मैग्नीशियम ऑक्साइड होता है। तो इन सारे कंस्टिट्यूएंट के बाद, इंग्रेडिएंट्स के बाद और भी ऐसा ग्रेडियंट्स होता है जिसको कि हम लोग Cement के मैन्युफैक्चर में यूज करते हैं। तो लाइम का मेन फंक्शन क्या है, जब भी हम लोग लाइम यूज करते हैं तो तिरसठ परसेंट यूज करते हैं, तिरसठ परसेंट से कम तो यूज होना ही नहीं है। लेकिन जब हम इससे ज़्यादा यूज कर देते हैं तो Cement क्या होता है, अनकम अनसाउंड हो जाता है। मीन्स इसमें क्या होता है, अनकम्बाइंड मटेरियल होने का चांसेस बढ़ जाता है। मीन्स जो भी मटेरियल हम लोग यूज करेंगे वो क्या होगा कि कंबाइंड नहीं होगा, एक दूसरे से अच्छे से कंबाइंड नहीं होगा। इसीलिए हम लोग Soundness टेस्ट करते हैं Cement का। तो आपको समझ में आ गया कि Cement का Soundness टेस्ट क्यों करते हैं और ये क्यों इम्पोर्टेंट है Soundness टेस्ट करना। तो अब हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करते हैं कि Soundness test of cement क्या है।
This test is carried out to detect the presence of uncombined lime and magnesia in cement which causes the expansion of cement. The soundness of cement is tested by Lechatelier apparatus. According to Indian standard specification, the expansion should not exceed 10 mm for any type of Portland cement. तो जब भी हम लोग साउंडनेस टेस्ट करते हैं तो अनकम्बाइंड लाइम एंड मैग्नीशिया जो रहता है Cement में, उसका जो उससे डिटेक्ट करने के लिए presence of uncombined lime and magnesia को डिटेक्ट करने के लिए हम लोग ये टेस्ट करते हैं, Soundness test. और Soundness टेस्ट जब भी किया जाता है तो इसके लिए जो अपरेटस यूज होता है उसका नाम है ली चैटेलियर अपरेटस, जिसको लेबोरेटरी में हम लोग आसानी से चेक कर सकते हैं। अगर आप लोगों ने प्रैक्टिकल किया होगा, बट अभी तो कोविड सिचुएशन है तो इसमें तो प्रैक्टिकल नहीं हुआ है जो लैब में होता है, बट जो लोग लैब किए होंगे डिप्लोमा में एंड बीटेक में तो उन लोग जानते होंगे कि ली चैटेलियर apparatus टेस्ट कैसे करते हैं। तो मेनली जो मेन मोटो है Soundness test of cement करने का, उसमें हम लोग अनकम्बाइंड लाइम एंड मैग्नीशिया जो रहता है उसके लिए हम लोग इसको डिटेक्ट, उसको डिटेक्ट करने के लिए हम लोग साउंडनेस टेस्ट को यूज करते हैं, साउंडनेस टेस्ट करते हैं और ली चैटेलियर अपरेटस से इसको करते हैं। अगर हम लोग साउंडनेस टेस्ट नहीं करेंगे और उसमें Cement में अनकम्बाइंड मटेरियल रह जाएगा, जैसे कि like as uncombined lime and magnesia in cement, तो क्या होगा, एक्सपांडेशन हो जाएगा, एक्सपांशन होगा, फैल जाएगा Cement. तो Cement जब फैल जाएगा तो जिस शेप एंड सपोज that अगर हमको 10 इंच तक कंक्रीटिंग करना है तो ये क्या होगा, 10 एम एम और एक्सपांड कर जाएगा। तो जो हमारा शेप एंड साइज है वो एक्चुअल शेप एंड साइज में नहीं रह जाएगा। इसीलिए हम लोग साउंडनेस टेस्ट करते हैं कि उसमें कोई भी अनकम्बाइंड मटेरियल ना हो, जैसे कि अनकम्बाइंड लाइम एंड मैग्नीशिया, जो कि Cement को अनसाउंड बना देता है। अगर हम लोग लाइम को ज़्यादा यूज कर देते हैं तो क्या होता है, Cement अनसाउंड हो जाता है। अनसाउंड मीन्स उसमें अनकम्बाइंड मटेरियल होने का चांसेस बढ़ जाता है। तो इसीलिए हम लोग Soundness test of cement करते हैं और इसको ली चैटेलियर अपरेटस के थ्रू ही करते हैं। तो उम्मीद है गाइज आपको समझ में आ गया होगा कि Soundness test of cement क्या होता है और इसको कैसे करते हैं। तो जो भी टेस्ट बचा हुआ है Cement का वो हम नेक्स्ट लेक्चर में आपको पूरा डिटेल्स में डिस्कस कर देंगे। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।